HELLO FRIENDS, तो थंबनेल देखकर जान ही चुके होंगे कि हम किस टॉपिक पर बात करेंगे। अगर आप लोगों से trigonometry का फार्मूला लर्न नहीं होता और होता भी है तो कुछ ही क्षणों में बिसर जाते हो, तो आप सभी लोग को मैं चैलेंज कर रहा हूँ कि इस वीडियो के अंदर में आप सभी लोग को ऐसा Concept दूंगा कि लाइफ टाइम तक आप trigonometry का फार्मूला नहीं भूलोगे। क्योंकि आप ही की तरह मैं भी एक स्टूडेंट हूँ और मुझे भी trigonometry का फार्मूला याद नहीं हो रहा था और याद भी होता था तो कुछ ही क्षणों में बिसर जाता था। लेकिन मेरे पास कुछ ऐसा Concept आ गया कि मैं अब कभी भी trigonometry का सारा फार्मूला नहीं बिसरता हूँ। तो मैंने सोचा कि क्यों ना इस पर एक आपके लिए कंसेप्चुअल वीडियो बनाऊं कि आप इजीली तरीका से बूझ पाओ। तो इस वीडियो में सिर्फ 8-9 क्लास के trigonometry का फार्मूला प्रूफ करेंगे और trigonometry के ऊपर कम से कम 5-6 वीडियो तो आएगा, क्योंकि 10 क्लास में भी जितने फार्मूला होता है वो सब फार्मूला प्रूफ करने के सोचा हूँ।
और ये सारे फार्मूला प्रूफ हो जाएगा तो एक एक्सरसाइज की अलग वीडियो बनाऊंगा जिसमें टॉप लेवल की क्वेश्चन सोल्व करेंगे। अगर आप लोग इसे मिस करना नहीं चाहते हो तो आप लोग को पता ही होगा आप लोग को क्या करना पड़ेगा। साइड में जो सब्सक्राइब का बटन दिख रहा है उसे दबाइए और बेल आइकन क्लिक कर दीजिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
अभी सब लोग ये सोचो कि trigonometry में मुझे कुछ नहीं आता है और जैसा जैसा बोल रहा हूँ वैसा ही आप लोग सिर्फ फॉलो करो। तो सबसे पहले हम trigonometry का मतलब जानते हैं। तो trigonometry का दो डिवाइड करेंगे तो एक होगा त्रिगुणो मतलब ट्राइएंगल और एक होगा हमारा मेट्री यानी मेजर, जो कि ट्राइएंगल प्लस मेजर मिलकर बनता है trigonometry बनता है। अब ध्यान से देखिए और बताइए जो आपके स्क्रीन पर एक राइट ट्राइएंगल दिख रहा है उसमें कितना रेशियो निकल सकता है। सोचो सोचो, yes you are right, 6 ratio निकलेगा। देखिए कौन कौन निकलेगा, एक हमारा ए बाई बी, एक सी बाई बी और एक ए बाई सी। और इसी तीनों का हम लोग अपोजिट कर देंगे, B by A, B by C और सी बाई ए, तो हमारा 6 रेशियो निकलेगा। और आप लोगों को इतना पता तो होना ही चाहिए जो कि हमारा बी है वो हाइपोटेनस है और ए परपेंडिकुलर है और सी हमारा बेस है। तो हम ए बी सी के सट्टा में हाइपोटेनस, परपेंडिकुलर और बेस इजी तरीका से लिख सकते हैं। तो ए बाई जो हमारा बी है वो पी बाई एच हो जाएगा, सी बाई बी है वो बी बाई एच हो जाएगा और ए बाई सी है वो पी बाई बी हो जाएगा। वैसे ही इस तीनों का हम अपोजिट लिखेंगे तो H by P, H by B और बी बाई पी होगा। अब हम इस तीनों का नाम दे देते हैं। तो एक साइन कॉस टेन, तो साइन का हमारा पी बाई एच, कॉस के बी बाई एच और टेन का हमारा पी बाई बी। और इसी तीनों का हम अपोजिट कर देंगे, जो कि हमारा साइन का होगा कॉसेक, कॉस का सेक, टेन का कट, जो कि कॉसेक का एच बाई पी, सेक के एच बाई बी और कट का बी बाई पी।
तो हम एक राइट ट्राई एंगल से सिक्स trigonometry रेशियो निकाले। अगर आप लोग ऐसा सोच रहे होंगे कि सिक्स trigonometry रेशियो याद करना पड़ेगा तो ऐसा कुछ नहीं है, क्योंकि तीन याद कर लोगे तो तीन ऑटोमेटिक याद हो जाएगा, क्योंकि तीन उसका अपोजिट है। थ्री trigonometry रेशियो याद करने का आप लोग को कोई ज़रूरत नहीं है, सिर्फ साइन और कॉस को trigonometry रेशियो याद कर लो, बाकी सब रेशियो याद हो जाएगा, क्योंकि साइन और कॉस रेशियो को आप डिवाइड करोगे तो टेन का रेशियो आएगा। तो सिर्फ दो रेशियो से आप सिक्स रेशियो याद कर पाओगे, है ना मज़ेदार Fact? होगी भी क्यों ना, मेरे चैनल को आखिर आप लोग सब्सक्राइब कर रखे हो। अगर इतना क्लियर है तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो आठ नाइन क्लास की लेवल के जितने trigonometry का फॉर्मूला है उसे फोर रिलेशन में डिवाइड किया गया है, जिसमें पहला है पाइथागोरियन रिलेशन, दूसरा डिराइव्ड रिलेशन, तीसरा क्वोटेंट रिलेशन और चौथा रेसिप्रोकल रिलेशन। और इसी फोर रिलेशन से हम trigonometry की फार्मूला निकालेंगे। तो फर्स्ट पाइथागोरस रिलेशन देखिए, तो आप सब लोग को इतना पता होगा कि पाइथागोरस थ्योरम क्या कहता है। तो पाइथागोरस थ्योरम ये कहता है कि राइट ट्राई एंगल का बड़ा साइड का स्क्वायर बाकी दो साइड का स्क्वायर का सम का बराबर होगा, इतना आप लोग को पता होना चाहिए, जिसमें हम H square equal to P square plus B square लिखते हैं। और इसका फार्मूला प्रूफ चाहिए तो जाकर देख सकते हैं, इस पर मैं वीडियो बना चुका हूँ, उसका लिंक मैं नीचे दे दूंगा। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, केस वन में देखिए, तो हम H square equal to P square B square लिखेंगे और दोनों साइड और एच स्क्वायर से डिवाइड करेंगे। तो इधर हम H square divide H square करेंगे तो ये हमारा वन आएगा, लेकिन P square plus B square divided H square करेंगे तो हम इस दोनों को अलग अलग करेंगे। तो P square divided H square plus B square divided H square होगा। तो हमारा पी बाई एच का होल स्क्वायर और प्लस बी बाई एच का होल स्क्वायर। तो हमारा पी बाई एच है वो साइन थीटा है और प्लस हमारा बी बाई एच है वो कॉस थीटा है। तो हमारा sine square theta plus cos square theta, तो sine square theta plus cos square theta equal to one, जो कि आप लोग सिर्फ अभी तक रटते आते होंगे, लेकिन शायद आप लोग को इसका फार्मूला प्रूफ नहीं पता होगा, लेकिन हम इसमें फार्मूला प्रूफ करके बता चुके हैं। वैसा ही आप दूसरा में H square equal to P square plus B square लिखेंगे और दोनों तरफ पी स्क्वायर से डिवाइड करेंगे तो हमारा इधर एच बाई पी का होल स्क्वायर होगा और equal to P by P का होल स्क्वायर और प्लस बी बाई पी का होल स्क्वायर, जो कि हमारा एच बाई पी है वो कॉसेक स्क्वायर थीटा होगा और equal to P by P one हो जाएगा और प्लस बी बाई पी हमारा कॉट थीटा होगा, जो कि वहाँ स्क्वायर हो तो कॉट स्क्वायर थीटा। तो ये हमारा कॉसेक स्क्वायर थीटा उधर प्लस कॉट स्क्वायर थीटा है, तो इधर आ गया तो हमारा minus cot square theta equal to one, ऐसा हम प्रूव कर सकते हैं। और तीसरा में आप H square equal to P square plus B square होगा और दोनों साइड और बी स्क्वायर डिवाइड करो और आप फार्मूला निकालो। देखिए इसका भी हमारा sec square theta minus tan square theta equal to one आएगा, आप लोग इसका प्रूफ करके निकालो। तो इस तरह हम पाइथागोरस फार्मूला यूज करके फार्मूला प्रूफ कर सकते हैं।
अब दूसरा देखिए, दूसरा है हमारा डिराइव्ड रिलेशन, जो हम फर्स्ट लेसन में फार्मूला प्रूफ किए हैं ना, उसे हम डिराइव करेंगे। देखिए कैसे, हमने फर्स्ट में sine square theta plus cos square theta equal to one proof किए थे, तो sine square theta equal to one minus cos square theta होगा, जो कि हमारा ऐसा प्लस कॉस स्क्वायर थीटा है तो उधर जाएगा तो माइनस कॉस स्क्वायर थीटा। वैसे ही साइन थीटा इक्वल टू हमारे इधर साइन स्क्वायर है तो उधर जाएगा तो हमारा रूट हो जाएगा one minus cos square theta, जो कि आप शायद अभी तक रटते आते होंगे, लेकिन हम इस तरह डिराइव करके फार्मूला प्रूफ कर सकते हैं। वैसे ही केस टू में हमारा cosec square theta equal minus cot square theta equal to one है, तो उधर हम cosec square theta equal to one plus cot square theta करेंगे, इधर स्क्वायर थीटा है तो उधर root under one plus cot square theta होगा। वैसा ही केस थ्री में आप लोग करो वैसा ही सेम होगा। अब तीसरा देखिए, तीसरा है हमारा क्वोटेंट रिलेशन। इसमें हम क्या करेंगे, हम लोग tan theta equal to sine theta upon cos theta होता है, पर ये कैसे होता है वो जानिए। तो हमको पता है वैसा ही tan theta equal to P by B होता है, तो हम tan theta equal to P by B है तो हम क्या करेंगे, पी बाई एच और डिवाइडेड बी बाई एच, यानी हम दोनों में एच से डिवाइड करेंगे तो हमारा पी बाई एच होगा वो साइन थीटा होगा और बी बाई एच होगा वो कॉस थीटा होगा। वैसे ही आप tan square theta equal to sine square theta upon cos square theta लिख सकते हो।
और हमारा चौथा है रेसिप्रोकल रिलेशन। तो इसमें क्या होता है, हम sine theta equal to one by cosec theta लिखते हैं, पर ऐसे क्यों लिखते हैं, तो देखिए शुरू में आप लोग को मैं बता चुका हूँ कि sine theta equal to P by H होता है और cosec theta H by P होता है, जो कि हमारा sine theta P by H होगा तो P by H equal to one by cosec theta हमारा एच बाई पी, जो कि हमारा पी होगा तो ऊपर चल जाएगा, तो P by H equal to P by H जो कि हमारा इक्वल आ गया, इसीलिए हम sine theta equal to one by cosec theta लिखते हैं। वैसे ही उसका opposite cosec theta equal to one by sine theta होगा और कॉस थीटा का वन बाई सेक थीटा और उसका opposite sec theta equal to one by cos theta और tan theta equal to one by cot theta और cot theta equal to one by tan theta. I hope इतना जान लेने के बाद आज के बाद आप लोग को फार्मूला रटना नहीं पड़ेगा। क्या आप लोगों से भी trigonometry का टेबल याद नहीं होता तो टेंशन लेने की कोई बात नहीं है। इसके दूसरे पार्ट की वीडियो में मैं आप लोग को याद करने की इजी ट्रिक और वो trigonometry टेबल साइन जीरो, तीस, पैंतालीस, साठ, नब्बे डिग्री कॉस का भी कितना कितना मान होता है वो सब प्रूव करके दिखाऊंगा। तब तक के लिए आप लोग को पता ही होगा क्या करना पड़ेगा। चैनल को सब्सक्राइब कर दो और वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करो और दोस्तों के साथ शेयर करो। Thanks for watching this video.